नमस्कार दोस्तों, welcome to current Dhamaka. आज के वीडियो में बात करते हैं हम सत्रह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस से जुड़े हुए सभी करंट अफेयर्स की। तो चलिए बिना समय गवाए बढ़ते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किस खिलाड़ी को टाइम मैगजीन ने वर्ष दो हज़ार इक्कीस एथलीट ऑफ the year चुना है? जान लेते हैं इस क्वेश्चन का आंसर। आंसर है सिमोन बेलेस। बढ़ते हैं इस क्वेश्चन से जुड़े हुए अन्य महत्वपूर्ण बिंदुओं की तरफ। सिमोन बेलेस को टाइम पत्रिका की दो हज़ार इक्कीस की एथलीट ऑफ the year नामित किया गया था। चार बार की ओलंपिक पदक विजेता दुनिया की सबसे सजी हुई जिम्नास्ट को अपने मानसिक स्वास्थ्य को सबसे पहले रखने के लिए सम्मानित किया गया, जब वह टोक्यो ओलंपिक में चार इवेंट फाइनल से हट गईं। झटके के बावजूद चौबीस वर्षीय टोक्यो खेलों में बैलेंस टीम बैलेंस बीम में एक टीम को रजत और कांस्य पदक जीतने में सफल रही। सैकड़ों एथलीटों के साथ बिलेस ने F B I, U S A gymnastics और यू एस ओलंपिक और पैरालंपिक समिति पर दुर्व्यवहार को रोकने में विफल रहने का आरोप लगाया। टोक्यो ओलंपिक के एक महीने बाद बिलेस ने यूएसए जिम्नास्टिक्स टीम के पूर्व डॉक्टर लैरी नासर को यौन शोषण कांड में अमेरिकी सीनेट की सुनवाई में भावनात्मक गवाही दी। चलिए बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में सुनील गावस्कर को किस मेडल से सम्मानित किया गया है? जान लेते हैं इस क्वेश्चन का आंसर। आंसर है S J F I medal twenty twenty one. जान लेते हैं अब इस क्वेश्चन से जुड़े हुए अन्य महत्वपूर्ण बिंदुओं के बारे में। Sports journalist federation of India ने पूर्व भारतीय क्रिकेटर और क्रिकेट कमेंटेटर सुनील मनोहर गावस्कर को गुवाहाटी असम में एस जे एफ आई वार्षिक आम बैठक में अपने प्रतिष्ठित S J F I medal twenty twenty one से सम्मानित करने का फैसला किया है। S J F I medal S J F I का सर्वोच्च सम्मान है। एस जे एफ आई की स्थापना सत्ताईस फरवरी उन्नीस सौ छिहत्तर को ईडन गार्डन कोलकाता में हुई, जो अब कोलकाता कहलाता है, पहले कलकत्ता कहलाता था, जो कि पश्चिम बंगाल की राजधानी है। चलिए अब जान लेते हैं अन्य एस जे एफ आई पुरस्कारों के बारे में। S J F I sportsman of the year twenty twenty one दिया गया है नीरज चोपड़ा को, जो कि जेवलिन थ्रो में रहे और जिन्होंने अभी हाल ही में आपके ओलंपिक्स में स्वर्ण पदक भी जीता। S J F I sports woman of the year twenty twenty one का पुरस्कार मिला है मीराबाई चानू, जो कि भारोत्तोलन से बिलोंग करती हैं। S J F I team of the year twenty twenty one का खिताब मिला है इंडियन मेंस हॉकी टीम को एवं वर्ष ट्वेंटी ट्वेंटी वन के S J F I para athletes पुरुष वर्ग में ये पुरस्कार जाता है प्रमोद भगत, जो कि बैडमिंटन से हैं, और सुमित अंतिल, ये जैवलिन खेल की तरफ से आते हैं। एवं वर्ष दो हज़ार इक्कीस के S J F I para athletes women category में अवनी लेखरा को मिलता है, जो कि राइफल शूटर हैं। एस जे एफ आई विशेष मान्यता पुरस्कार मिलता है ओलंपिक गोल्ड क्वेस्ट को। चलिए अब बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किस खिलाड़ी ने विंडसर कैसल में नाइटहुड प्राप्त किया? चलिए जान लेते हैं इस क्वेश्चन का आंसर। लुइस हैमिल्टन इस क्वेश्चन का आंसर है। जान लेते हैं इस क्वेश्चन से जुड़े हुए अन्य महत्वपूर्ण बिंदुओं के बारे में। लुइस हैमिल्टन ने ट्रैक पर एक हार के कुछ दिनों के बाद ही एक नया खिताब हासिल किया है। सात बार के फार्मूला वन चैंपियन ने लंदन के विंडसर कैसल में नाइटहुड की उपाधि प्राप्त की। मोटर स्पोर्ट्स की सेवाओं के लिए प्रिंस ऑफ वेल्स द्वारा नाइट की उपाधि प्राप्त करने के बाद हैमिल्टन को सर की मानद उपाधि मिली है। तीन अन्य एफ वन ड्राइवरों को नाइट की उपाधि दी गई है, जो हैं जैक ब्रभम और स्टर्लिंग मॉस एवं जैकी स्टीवर्ट। हैमिल्टन खेल में प्रतिस्पर्धा करते हुए सम्मानित होने वाले पहले व्यक्ति हैं। चलिए बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किस एंटरप्रेन्योर को global entrepreneur of the year का अवार्ड मिला है? जान लेते हैं इस क्वेश्चन का आंसर। आंसर है कुमार मंगलम बिरला। जान लेते हैं अब इस क्वेश्चन से जुड़े हुए अन्य महत्वपूर्ण बिंदुओं के बारे में। आदित्य बिरला समूह के अध्यक्ष कुमार मंगलम बिरला को सिलिकॉन वैली से बाहर स्थित the Indus entrepreneurs से global entrepreneur of the year award, जो कि बिजनेस ट्रांसफॉर्मेशन के लिए है, वो मिला है। बिरला पहले भारतीय उद्योगपति हैं जिन्हें शीर्ष वैश्विक व्यापारिक नेताओं सत्या नडेला, एलन मस्क और जेफ बेजोस के साथ वैश्विक उद्यमिता के लिए पुरस्कार प्राप्त हुआ है।
पुरस्कार विजेताओं का चयन वेंचर कैपिटलिस्ट टिम ड्रेपर, संस्थापक ड्रेपर यूनिवर्सिटी की अध्यक्षता में एक स्वतंत्र जूरी द्वारा किया गया। चलिए बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में पेटीएम ने किस नाम से एक तकनीकी संचालित शैक्षिक मंच शुरू करने की घोषणा की है? जान लेते हैं इस क्वेश्चन का आंसर। आंसर है पेटीएम वेल्थ एकेडमी। चलिए बढ़ते हैं इस क्वेश्चन से जुड़े हुए अन्य महत्वपूर्ण बिंदुओं की तरफ। पेटीएम जो पिछले महीने शेयर बाजारों में सूचीबद्ध हुई थी, उसने पेटीएम वेल्थ एकेडमी, जो कि एक तकनीक संचालित शैक्षिक मंच है, इसे शुरू करने की घोषणा की है। वेल्थ एकेडमी की शुरुआत पेटीएम मनी ऐप पर होगी, जो पेटीएम की पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनी पेटीएम मनी के स्वामित्व वाला वेल्थ मैनेजमेंट ऐप है। पेटीएम वेल्थ एकेडमी शुरू में चुनिंदा यूजर्स के लिए उपलब्ध होगी, इसके बाद पूरी तरह से रोल आउट हो जाएगा। जान लेते हैं इस एकेडमी के बारे में। पेटीएम वेल्थ एकेडमी उपयोगकर्ताओं को अपने आराम के स्तर पर अपनी गति से ट्रेडिंग और वित्तीय अवधारणाओं को सीखने की अनुमति देगी। मंच उपयोगकर्ताओं के लिए व्यक्तिगत सिफारिशों के साथ पाठ्यक्रमों और वेबिनार की एक विस्तृत सूची प्रदान करता है, जो उनके मौजूदा ज्ञान के पूरक के लिए क्यूरेट किया गया है। पेटीएम वेल्थ एकेडमी एक शैक्षिक मंच है जिसे वित्तीय शिक्षण को सहज और स्वचालित बनाने के लिए डिजाइन किया गया है। पहली बार उच्च अनुकूलन योग्य पाठ्यक्रम पेश किए जा रहे हैं, जिससे उपयोगकर्ता किसी भी स्तर से अपनी सीखने की यात्रा शुरू कर सकते हैं। यह नए व्यापारियों को वित्तीय अवधारणाओं की जमीनी समझ स्थापित करने की अनुमति देगा और अनुभवी व्यापारियों को उन्नत व्यापारिक रणनीतियों के साथ अद्यतन रहने के लिए प्रोत्साहित करेगा। जान लेते हैं अन्य महत्वपूर्ण बिंदुओं के बारे में। पेटीएम की स्थापना अगस्त दो हज़ार दस में हुई। पेटीएम का मुख्यालय नोएडा, उत्तर प्रदेश में है एवं पेटीएम के सी ई ओ हैं विजय शेखर शर्मा। चलिए बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में बाजार की विसंगतियों का जल्द पता लगाने के लिए सेबी ने कौन सी समिति बनाई है? जान लेते हैं इस क्वेश्चन का आंसर। आंसर है अलर्ट समिति। चलिए अब बढ़ते हैं इस क्वेश्चन से जुड़े हुए अन्य महत्वपूर्ण बिंदुओं की तरफ। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड, जिसको Securities and Exchange Board of India, जो शॉर्ट में सेबी भी बोल दिया जाता है, इसने तकनीकी क्षमताओं को बढ़ाने और बाजार की विसंगतियों का जल्द पता लगाने के लिए उपयुक्त प्रौद्योगिकी समाधानों का पता लगाने के लिए नियामक और प्रौद्योगिकी समाधान सलाहकार समिति, जिसको advisory committee for leveraging regulatory and technology solutions, short में इसको अलर्ट्स बोल दिया जाता है, इसकी स्थापना की है। अलर्ट्स एक सात सदस्यीय समिति है जिसकी अध्यक्षता सेबी के पूर्व पूर्णकालिक सदस्य माधवी पुरी बुच करते हैं और इसके सदस्य के रूप में विभिन्न प्रौद्योगिकी डोमेन के विशेषज्ञ हैं। जान लेते हैं अलर्ट्स के बारे में। अलर्ट्स विभिन्न चल रही प्रौद्योगिकी परियोजनाओं में भविष्य के रोडमैप और सुधार की सिफारिश करेगा। यह विभिन्न आंतरिक प्रणालियों के लिए आवश्यकताओं को डिजाइन करने और तैयार करने में सेबी का मार्गदर्शन भी करेगा। इसके अलावा समिति का गठन सेबी को एक डोमेन परिप्रेक्ष्य से मार्गदर्शन करने के लिए सुपरटेक रेगटेक टूल्स की पर्याप्तता का पता लगाने के लिए, इसकी क्षमताओं में सुधार के लिए घर में उपयोग किए जाने के लिए परिकल्पित एवं प्रस्तावित करने के लिए भी गठित किया गया है। चलिए जान लेते हैं अन्य महत्वपूर्ण बिंदुओं के बारे में। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड की स्थापना बारह अप्रैल उन्नीस सौ बानवे में हुई। भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड का मुख्यालय मुंबई में है। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड एजेंसी के कार्यकारी इस समय हैं अजय त्यागी जी। चलिए बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में हरित ऊर्जा के लिए अदानी ने किसके साथ समझौता किया है? जान लेते हैं इस क्वेश्चन का आंसर। आंसर है भारतीय सौर ऊर्जा निगम, Solar Energy Corporation of India, short में सेकी भी बोल देते हैं। चलिए बढ़ते हैं इस क्वेश्चन से जुड़े हुए अन्य महत्वपूर्ण बिंदुओं की तरफ। अडानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड ने चार हजार छह सौ सड़सठ मेगावाट हरित ऊर्जा की आपूर्ति के लिए भारतीय सौर ऊर्जा निगम यानी Solar Energy Corporation of India के साथ एक खरीद समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। यह दुनिया का अब तक का सबसे बड़ा हरित बिजली खरीद समझौता, power purchase agreement P P A short में बोल देते हैं, यह है। यह समझौता जून दो हज़ार बीस में सेकी द्वारा ए जी ई एल को दिए गए आठ हज़ार मेगावाट के निर्माण लिंक्ड सोलर टेंडर का हिस्सा है। अब तक ए जी ई एल ने एस ई सी आई के साथ दो हज़ार बीस में प्रदान की गई आठ हज़ार मेगावाट की कुल उत्पादन क्षमता के लिए छह हज़ार मेगावाट के करीब पी पी ए पर हस्ताक्षर किए हैं। कंपनी को आने वाले दो से तीन महीनों में दो हज़ार मेगावाट की शेष राशि को पूरा करने की उम्मीद है।
जान लेते हैं इस क्वेश्चन से जुड़े हुए अन्य महत्वपूर्ण बिंदुओं के बारे में। Solar energy corporation of India limited की स्थापना दो हज़ार ग्यारह में हुई। Solar energy corporation of India limited का मुख्यालय नई दिल्ली में है। Solar energy corporation of India limited के अध्यक्ष हैं इस समय इंदु शेखर चतुर्वेदी एवं solar energy corporation of India limited के प्रबंध निदेशक हैं इस समय सुमन शर्मा। चलिए बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किस कंपनी ने भारत के पाँच सौ गांवों के लिए डिजिटल भुगतान उत्सव की घोषणा की है? जान लेते हैं इस क्वेश्चन का आंसर। आंसर है व्हाट्सएप। चलिए बढ़ते हैं इस क्वेश्चन से जुड़े हुए अन्य महत्वपूर्ण बिंदुओं की तरफ। व्हाट्सएप ने भारत के पाँच सौ गांवों के लिए डिजिटल भुगतान उत्सव यानी डिजिटल पेमेंट्स उत्सव की घोषणा की है। व्हाट्सएप का डिजिटल भुगतान उत्सव एक पायलट कार्यक्रम है जो व्यक्तियों और व्यवसायियों को सशक्त बनाने के लिए डिजिटल भुगतान को बढ़ावा देता है और वित्तीय समावेशन के कारण को आगे बढ़ाने के लिए एक परियोजना के रूप में है। इसका उद्देश्य ग्रामीणों को व्हाट्सएप पर भुगतान के माध्यम से डिजिटल भुगतान तक पहुंच प्रदान करना है। जान लेते हैं fuel for India twenty twenty one event में क्या क्या हुआ। व्हाट्सएप ने डिजिटल भुगतान उत्सव की घोषणा की, एक पायलट कार्यक्रम जो वित्तीय समावेशन में तेजी लाने के प्रयास में कर्नाटक और महाराष्ट्र के पाँच सौ गांवों को गोद लेने जा रहा है। डिजिटल भुगतान उत्सव इस साल पंद्रह अक्टूबर को कर्नाटक के मांड्या जिले के क्याथानहल्ली गांव में शुरू हुआ। यहां ऑन ग्राउंड फैसिलिटेटर्स ने ग्रामीणों को डिजिटल भुगतान के विभिन्न पहलुओं से परिचित कराने में मदद की, जिसमें यू पी आई के लिए साइन अप कैसे करें, यू पी आई खाता कैसे स्थापित करें और उन्हें ऑनलाइन डिजिटल भुगतान का उपयोग करते समय सुरक्षित रहने के सर्वोत्तम अभ्यासों के बारे में भी बताया। जान लेते हैं इस क्वेश्चन से जुड़े हुए अन्य महत्वपूर्ण बिंदुओं के बारे में। व्हाट्सएप की स्थापना दो हज़ार नौ में हुई। व्हाट्सएप के सी ई ओ will Cathcart हैं। व्हाट्सएप का मुख्यालय मेनलो पार्क, कैलिफोर्निया, संयुक्त राज्य अमेरिका में है। व्हाट्सएप अधिग्रहण की तारीख है उन्नीस फरवरी दो हज़ार चौदह एवं व्हाट्सएप के संस्थापक रहे जॉन कॉम एवं ब्रायन एक्टन। व्हाट्सएप का जो मूल संगठन है इस समय वो फेसबुक है, क्योंकि फेसबुक ने ही इसको अधिग्रहित किया। चलिए बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में जारी आंकड़ों के अनुसार नवंबर में थोक महंगाई बढ़कर कितने फीसदी हुई है?
जान लेते हैं इस क्वेश्चन का आंसर। आंसर है चौदह दशमलव दो तीन फीसदी। जान लेते हैं अब इस क्वेश्चन से जुड़े हुए अन्य महत्वपूर्ण बिंदुओं के बारे में। थोक मूल्य सूचकांक होलसेल प्राइस इंडेक्स, जिसको शॉर्ट में डब्ल्यू पी आई भी बोल देते हैं, इस पर आधारित उत्पादकों की मुद्रास्फीति नवंबर में चौदह दशमलव दो तीन प्रतिशत पर मौजूदा श्रृंखला में अब तक के उच्चतम स्तर पर पहुंच गई है। यह दोहरे अंकों वाले डब्ल्यू पी आई का लगातार आठवां महीना है एवं मुख्य रूप से खनिज तेलों, मूल धातुओं, कच्चे पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस की कीमतों में सख्त होने के कारण है। थोक मूल्य आधारित सूचकांक मुद्रास्फीति आधार वर्ष दो हज़ार ग्यारह बारह है। इसके अलावा स्पाइक अप्रैल दो हज़ार पाँच के बाद सबसे अधिक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में बैंक ऑफ बड़ौदा बॉब ने डिजिटल भुगतान के लिए किस नाम से एक समाधान लॉन्च किया है? जान लेते हैं इस क्वेश्चन का आंसर। आंसर है बॉब वर्ल्ड वेव। चलिए अब बढ़ते हैं इस क्वेश्चन से जुड़े हुए अन्य महत्वपूर्ण बिंदुओं की तरफ। बैंक ऑफ बड़ौदा ने डिजिटल बैंकिंग भुगतान के लिए बॉब वर्ल्ड वेव नाम से एक समाधान लॉन्च किया है। वेयरेबल तकनीक दुनिया भर में जबरदस्त रुचि देख रही है और ऋणदाता इस अवसर का उपयोग अधिक सुविधाजनक और कैशलेस डिजिटल भुगतान प्रणाली को अपनाने के लिए कर रहे हैं। यह एक अभिनव समाधान है जिसका उद्देश्य निवारक स्वास्थ्य कार्यों के साथ साथ आसान भुगतान लेन देन को पूरी तरह से वितरित करना है। बैंक के चलते फिरते वेयरेबल भुगतान समाधान बॉब वर्ल्ड वेब को हमारे ग्राहकों द्वारा सुविधाजनक और निर्बाध डिजिटल भुगतान सुनिश्चित करने के लिए डिजाइन किया गया है। यह अनुमान है कि छोटे टिकटों का दस प्रतिशत भुगतान अगले दो वर्षों में वेरिएबल उपकरणों के माध्यम से किया जाएगा। चलिए जान लेते हैं बॉब वर्ल्ड वेब की मुख्य विशेषताओं के बारे में। Bob world web wearable device ग्राहकों को अपने एस पी जीरो टू शरीर के तापमान, हृदय गति और रक्तचाप की निगरानी करने की अनुमति देगा। बॉब वर्ल्ड वेब के साथ बैंक एक व्यक्तिगत स्वास्थ्य कोच, डॉक्टर टेलीकंसल्टेशन, और इंटरैक्टिव वीडियो कोचिंग के साथ तीन महीने का एक विशेष मुफ्त वेलनेस पैकेज प्रदान कर रहा है। डिवाइस सभी एन एफ सी सक्षम पी ओ एस उपकरणों में पाँच हजार रुपये तक का संपर्क रहित भुगतान प्रदान करेगा। ग्राहक पिन का उपयोग करके पाँच हजार रुपये से अधिक का संपर्क रहित भुगतान कर सकते हैं। ग्राहकों को आसानी से ई कॉमर्स लेन देन के ग्राहकों को आसानी से ई कॉमर्स लेन देन करने में सक्षम बनाने के लिए बैंक एक डमी प्लास्टिक कार्ड, इसको वेरेबल डिवाइस के समान कार्ड नंबर के साथ एक्सपायरी डेट और सी वी वी के साथ मुद्रित किया जाएगा, ये भी प्रदान करेगा। चलिए अब जान लेते हैं अन्य महत्वपूर्ण बिंदुओं के बारे में। बैंक ऑफ बड़ौदा का मुख्यालय वडोदरा गुजरात में है एवं बैंक ऑफ बड़ौदा के अध्यक्ष हैं इस समय हसमुख अधिया। बैंक ऑफ बड़ौदा के एम डी एवं सी ई ओ हैं इस समय संजीव चड्ढा जी। तो ये हुए आज के सभी करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस। आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स व अन्य एजुकेशनल ग्रुप्स के साथ इसको शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा। चलिए मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में अन्य करंट अफेयर्स के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।